जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली है सिंह राशि के लोगों के लिए। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि सिंह राशि के लोगों की जोड़ी किस राशि के व्यक्तियों के साथ सबसे अच्छी रहती है। तो वीडियो को अंत तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही बने घंटी के बटन को भी दबा दें, इससे हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। तो दोस्तों, सिंह राशि की हम बात कर रहे हैं और सिंह राशि की जोड़ियाँ जो रहती हैं, उनका जो रिलेशनशिप होता है वो किस राशि के व्यक्ति के साथ सबसे अच्छा रहता है, इस वीडियो में हम ये जानेंगे। तो देखिए, जैसा कि नाम से प्रतीत होता है सिंह, सिंह राशि का जो चिन्ह होता है वो भी सिंह ही होता है, यानी राजसी ठाट बाट वाले व्यक्ति ये होते हैं। पहले हम सिंह राशि की थोड़ी सी बातें जान लेते हैं। तो देखिए, ये जो सिंह राशि वाले लोग होते हैं ये काफ़ी शाही अंदाज वाले व्यक्ति होते हैं। जितने हंसमुख होते हैं उतने ही उदार हृदय वाले होते हैं। भावुक भी बहुत जल्दी हो जाते हैं और गुस्सा भी बहुत जल्दी आता है, गर्म दिल के भी माने जाते हैं। साथ ही रचनात्मक भी ये होते हैं। लेकिन बहुत सी जगहों पर जो सिंह राशि के जातक हैं वो जिद्दी माने जाते हैं, जिद्दी बन जाते हैं, क्योंकि देखिए इनको जो जीवन इनका होता है वो नेतृत्व करने का जीवन होता है, यानी अपने जीवन में एक बड़े अच्छे लीडर साबित होते हैं। नेतृत्व करने की गजब की क्षमता होती है, जैसे जंगल का राजा होता है शेर, वैसे ही इनको भी नेतृत्व करने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। अब हम जानते हैं कि इन राशि के लोगों के लिए कौन सी राशि सबसे फिट बैठेगी, कौन सी राशि के साथ इनकी जोड़ी सबसे अच्छी रहने वाली है। तो दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार जो सबसे पहली राशि मानी गई है सिंह राशि के लिए अनुकूल जोड़ी की, वो है मेष राशि। सिंह और मेष राशि की जोड़ी। देखिए, सिंह राशि वाले उदार होते हैं और मेष राशि के जो जातक होते हैं वो जीवन के प्रति बहुत ही खुले विचारों वाले होते हैं। ये अपनी पसंद नापसंद सामने वाले को बताकर रखते हैं और जीवन में आनंद चाहते हैं, रोमांस चाहते हैं, उत्साह चाहते हैं और सिंह राशि वाले ऐसे लोगों का सम्मान भी करता है। मेष राशि वाले लोगों को स्वतंत्रता की थोड़ी ज़रूरत होती है और सिंह राशि वाले जातक ऐसे होते हैं कि वो हस्तक्षेप नहीं करते हैं। तो इसकी वजह से इन दोनों का जो रिश्ता होगा वो कैसा होगा? अगर सिंह राशि का पुरुष है और मेष राशि की महिला है तो जोड़ी कैसी होगी? तो देखिए, ज्योतिष के अनुसार ये एक बहुत ही अच्छी जोड़ी मानी जाती है, क्योंकि जो सिंह राशि का पुरुष होता है वो एक बड़े अच्छे व्यक्तित्व वाला होता है और वो उनके उसके लिए जिज्ञासा होती है, अपनी पत्नी को खुश करना चाहता है, अपनी उस स्वतंत्रता देने में अपने साथी को वो विश्वास रखते हैं। इसलिए ये जो रिश्ता होता है ये काफ़ी लंबा चलने वाला रिश्ता होता है, आजीवन चलने वाला रिश्ता माना जाता है। सिंह राशि का जो पुरुष होता है वो मेष राशि की महिला की बुद्धिमत्ता और उसके जीवंत उत्साह पर दीवाने होते हैं।
उन्हें हर एक अदा उनकी पसंद आती है। जो महिला होती है वो काफ़ी रोमांटिक होती है, उदार हृदय वाली भी होती है और वो सिंह राशि के जातकों को काफ़ी पसंद भी करती है। और इन दोनों को अपने रिश्ते को बेहतर बनाना बहुत अच्छे से आता है। ये अपने रिश्ते की स्थायित्वता पर मोहर लगाते हैं और दोनों के बीच में प्रेम भी होता है, विश्वास भी होता है और जीवन एक उपहार की तरह जीते हैं, यानी बहुत ही खुशियों के साथ जीते हैं। आप जानते हैं, अगर सिंह राशि की महिला हो और मेष राशि का पुरुष हो तो कैसी जोड़ी होगी? तो देखिए, इन दोनों के बीच में भी जो अनुकूलता बनती है इनकी बहुत अच्छी बनती है। ये दोनों ही एक दूसरे के साथ बड़ी ही खुशी खुशी के साथ एक दूसरों का साथ बांटते हुए नजर आते हैं, क्योंकि जो मेष राशि के पुरुष होते हैं वो बेहद रोमांचकारी होते हैं और सिंह राशि की महिला को खुश करने में हर तरह की ये काबिलियत रखते हैं। जो पुरुष है मेष राशि का वो जीवन का विस्तार पसंद करता है और जो सिंह राशि की महिलाएँ हैं वो हमेशा अपने बारे में प्रशंसा चाहती है जो कि पुरुष देता है। तो ये जो साथी होती है, ये जो जोड़ी होती है, ये बहुत अच्छी जोड़ी मानी जाती है। ये काफ़ी रोमांच भरा होता है इनकी जोड़ी में और बहुत ही प्रभावशाली और मिलनसार ये जोड़ी मानी जाती है। उनके बीच प्रशंसा की कोई कमी नहीं होती, इसीलिए मेष राशि के साथ सिंह राशि की जोड़ी बहुत ही अच्छी मानी जाती है। अब हम देखिए दूसरी जोड़ी की बात करेंगे जो ज्योतिष के हिसाब से सिंह और धनु राशि की जोड़ी के बारे में है, क्योंकि धनु राशि और सिंह राशि की जोड़ी भी एक बड़ा अच्छा रिश्ता माना जाता है, स्नेही रिश्ता माना जाता है, क्योंकि सिंह राशि की भावना धनु को स्वतंत्रता प्रदान करना होता है और ये एक जोड़ी आकर्षक बन सकती है। तो इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, अगर सिंह राशि का पुरुष है और मह, महिला धनु राशि की है तो इनकी जोड़ी बहुत अच्छे तरह से काम करती है, क्योंकि दोनों की कई ऐसी विशेषताएँ हैं जो आपस में मेल खाती हैं। सिंह राशि के पुरुष को और धनु राशि की महिला को दोनों को ही सुर्खियों में रहना पसंद होता है, जो इनकी बहुत अच्छी मेल खाती है, तो इसलिए दोनों के आपस में बनती भी बहुत है और आपसी समझ बहुत अच्छी होती है, इसलिए जीवन भर एक दूसरे का साथ ही देते हैं। रोमांटिक फलों पलों को भी ये अपने बनाए रखते हैं। समय के साथ रिश्ता मजबूत भी होता है और सही मायनों में एक सफल रिश्ता बनकर ये रहता है। और अगर हम बात करें सिंह राशि की महिला हो और धनु राशि का पुरुष हो तो जोड़ी कैसी होती है, तो इस जोड़ी को भी हम एक अद्भुत जोड़ी मानेंगे, क्योंकि दोनों की दोनों को भी ही आनंद पसंद होता है। जीवन को पूरे अच्छे से जीते हैं, हर हर चीज़ को जीवंत करके जीते हैं। और यहाँ ये धनु राशि का जो पुरुष होता है वो थोड़ी सी दिलफेंक प्रवृत्ति का ज़रूर होता है, इसलिए जो सिंह राशि की स्त्री होती है वो सतर्क रहती है और दोनों एक दूसरे का साथ निभाए रखते हैं। तो दोनों एक दूसरे की कमियों को देखकर उन्हें अनदेखा करते हैं और ये एक अच्छी जोड़ी साबित होती है। इसीलिए धनु और सिंह की जोड़ी भी बहुत ही अच्छी मानी जाती है। अब हम जानेंगे ज्योतिष के हिसाब से तीसरी जोड़ी के बारे में, जो कि है सिंह और मिथुन राशि की जोड़ी, कि ये जो जोड़ी अगर बनती है तो ये कैसी होती है।
तो देखिए, सिंह और मिथुन की जोड़ी की हम बात कर रहे हैं। हालाँकि मिथुन की विशेषताओं से बहुत मेल नहीं खाती है सिंह की रुचियाँ, तो इस वजह से ये कैसी जोड़ी रहेगी? तो देखिए, सिंह राशि का अगर पुरुष हो और मिथुन राशि की अगर महिला हो तो अनुकूलता अच्छी रहती है, क्योंकि ये अजनबियों से मिलना और पार्टियों में जाना पसंद करते हैं, जो मिथुन राशि की महिला होती है। तो इनको पार्टियों में जाना पसंद है और लोगों से मिलना जुलना भी पसंद है और ये काफ़ी हंसमुख भी होती हैं। और जबकि जो सिंह राशि का पुरुष होता है वो काफ़ी उत्साहित होता है, साहसिक होता है, प्रशंसा करने वाला होता है, हर रिश्ते को रोमांस और जुनून से भरने वाला होता है। तो रिश्तों की अनुकूलता बनाए रखने के लिए ये दोनों एक दूसरे के पूरक बन जाते हैं। कोई भी इनको प्रलोभित करना चाहता है तो ये एक दूसरे के विपरीत नहीं जाते, एक दूसरे के बीच में बैलेंस बनाकर रखते हैं। इसके बाद अगर सिंह राशि की महिला हो और मिथुन राशि का पुरुष हो तो कैसी अनुकूलता बनेगी? तो देखिए, मिथुन राशि का जो पुरुष है और सिंह राशि की जो महिला है, इनके बीच की जो जोड़ी है वो काफ़ी उच्च की मानी जाती है, क्योंकि इन दोनों के मैच के, इन दोनों में जो व्यक्तित्व होता है वो आकर्षण का केंद्र होता है। ये दोनों ही सामाजिकता को पसंद करते हैं और इनके बीच में बोरियत की कोई अहमियत नहीं होती, बोरियत इनके बीच में होती ही नहीं है, क्योंकि इनका स्वभाव ऐसा होता है कि एक दूसरे को ये खुश करना जानते हैं। यहाँ स्वतंत्रता देने हैं, देते हैं दोनों एक दूसरे को और दोनों एक दूसरे पर नियंत्रण भी रखते हैं। इसीलिए यहाँ जो सिंह राशि की महिला होती है वो अपने स्नेह की बौछार करती है और मिथुन राशि के पुरुष को खुश रखती है, तो दोनों में सामंजस्य बना रहता है। तो ये जोड़ी भी इस, ये अच्छी मानी जाती है। अब हम चौथी जोड़ी की बात करते हैं। तो देखिए, ये होती है सिंह और तुला राशि की जोड़ी। एक तो तुला राशि देखिए जो होती है वो बैलेंस बनाकर रखती है। इसका जो, जो इसका चिन्ह है वो भी एक तराजू लिए व्यक्ति का है जो बैलेंस बनाकर रखता है। तो इसीलिए इन दोनों राशियों को एक दूसरे के लिए पूरक होना चाहिए। तो इनकी जोड़ी का क्या रहेगा? तो अगर सिंह राशि का पुरुष और तुला राशि की महिला के बीच में जोड़ी बनती है तो ये जो रिश्ता होता है प्यार, रोमांस, जुनून, खुशी, उत्तेजना सभी से भरा होता है, क्योंकि तुला राशि के जातक वैसे भी काफ़ी अट्रैक्टिव होते हैं, बातों से मोहित करने वाले होते हैं। तो ये सिंह राशि के जो पुरुष है उसको खुश रखती हैं। इनके बीच की केमिस्ट्री गजब की होती है, कोई समस्या नहीं होती है। और देखिए, जब समस्या होनी होती है तो किसी भी राशि में हो जाती है, लेकिन ज्योतिष के अनुसार इनके बीच की जोड़ी बहुत अच्छी मानी जाएगी, क्योंकि तुला राशि की महिला में निर्णय लेने की क्षमता जो है वो अच्छी होती है और पुरुष राशि के जो सिंह राशि का जो पुरुष होता है उनकी भी निर्णय लेने की क्षमता, नेतृत्व करने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। इन दोनों के बीच में बड़ी अच्छी केमिस्ट्री बन जाती है। ये दोनों ही लोग जो हैं सुंदर चीज़ों से प्यार करते हैं और काफ़ी सुख साधनों के प्रति इन दोनों का ही रुझान होता है और इसीलिए इन चीज़ों को प्राचीन चीज़ें खरीदनी, अनोखी चीज़ें देखना, ये चीज़ें पसंद होती हैं और ये बहुत पैसा बहाते हैं अपनी ज़िंदगी में, बहुत खर्चीले ये होते हैं। क्योंकि सिंह राशि को भी राजाओं जैसी आदत जीने का शौक है और तुला राशि तो है ही शुक्र की राशि, इसलिए इनकी जोड़ी भी अच्छी मानी जाती है। और यदि सिंह राशि की महिला हो और तुला राशि का पुरुष हो तो कैसी जोड़ी होगी? तो ये एक दुर्लभ मैच होता है। कहते हैं कि सिंह राशि की महिला और तुला राशि के बीच का, तुला राशि का जो पुरुष हो तो ये जोड़ी स्वर्ग में बनी जोड़ी मानी जाती है। बेझिझक अपने भीतर की भावनाओं को एक दूसरे के साथ व्यक्त करते हैं। तुला राशि के पुरुष जो होते हैं बहुत रोमांटिक होते हैं और सिंह राशि की महिला उनके लिए बहुत ही परफेक्ट लव मैच, भाग्यशाली लव मैच होता है। उनमें एक जैसी विशेषताएँ होती हैं, इसीलिए इस रिश्ते में बहुत अच्छी अनुकूलता बनी रहती है। तो काफ़ी अच्छा ये मैच होता है। तो दोस्तों, ज्योतिष के हिसाब से ये जो चार राशियाँ हैं, मेष के साथ, धनु के साथ, मिथुन के साथ और तुला के साथ सिंह राशि की जोड़ी बहुत ही उत्तम मानी जाती है। और देखिए, जिन रा, राशियों की हमने बात नहीं की है उनके साथ भी अच्छी होती है, लेकिन ज्योतिष के अनुसार इन चार राशियों के साथ मानी जाती है। वैसे ऐसे भी बहुत से लोग हैं जिनकी जोड़ियां जो हैं बाकी राशियों के साथ हैं और वो एक अच्छा जीवन व्यतीत करते हैं। तो सबसे पहले तो प्रेम और विश्वास हमारे जीवन का आधार होता है और ये किसी के साथ भी मैच करता है तो उनका रिश्ता अच्छा ही चलता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।